दोस्तों पिछले लेस्न में हम लोगों ने फोटोशॉप में बलर और शापन टूल की मदद से किसी भी पिक्चर में डेप्थ क्रियेट करना सीखा इस लेस्न में अब हम लोग जिन टूल की तरह बढ़ने हैं वो है डौज एन बर्न टूल दोस्तों जब भी हम कोई पिक्चर कैप्चर करते हैं तो जो सबसे ज़दा इंपॉर्टन चीज होती है वो होती है उस पिक्चर में मौझूद लाइट दोस्तों इस लाइट को एडिट करने के लिए हम फोटोशॉप में जिन टूल का इस्तमाल करते हैं वो हैं डौज एन बर्न टूल इनी टूल्स को हम इस लेसन के अंदर एक्स्प्लोर करने जा रहे हैं दोस्तों आपके सामने ये एक इमिज मौझूद है इस इमिज को हम पहले भी ट्रीट कर चुके हैं कुछ टूल्स की मतलब से फोटोशॉप में इस लेसन में हम लोग इस इमिज के उपर डौज और बर्न टूल को इस्तमाल करके देखेंगे तो चलेंज चलते हैं फोटोशॉप की तरफ और एक्स्प्लोर करते हैं डौज और बर्न टूल दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहां पर यहां पर यहां पर पहले से प्रिपेयर करके रखी हुए है जिसमें के मैंने इस image के उपर pot healing tool, healing brush tool और patch tool का इस्तेमाल पहले से कर रखा है अब मैंने यहां पर जो इस्तेमाल करने हैं वो हैं हमारे dodge and burn tool दोस्तों इसके लिए मैं सबसे पहले ये करूंगा कि मैं डूब्लिकेट लूँगा कंट्रॉल जे की मदद से इस लेयर की और यहां पे मैं नाम दूँगा इसका डॉज एंड बर्न का ताकि मुझे याद रहे बाद में कि मैंने जो डॉज अन बर्न वाला काम है वो इस लेयर के अंदर किया हुआ अच्छा दोस्तों क्यूंके इसमें सांपल और लेयर वाली आप्शन वाई रपास नहीं होती तो हमें डॉज अन बर्न जो है ये डॉब्लिकेट लेके लेयर को उसे के ओपर हमें इसको अपलाए करना पड़ता है यह स्टार्ट की है डाच ण बर्न जैसे ही आप अपने की बोर्ड के ऑपर ऑप्रेस करते हैं तो आपके पास यहां पर डाज और बर्न टूल जा है इसकी option अपन हो जाती है यह आप देख सकते हैं कि डाज और बर्न टूल जहें वह एक जुसरे के ओपर यहां पे मौझूद अच्छा जी अगर हम यहां पे इसके options देखे हैं। हमारे पास brush की options हैं जिसमें के हम soft brush choose कर सकते हैं। असके लावा हम कोई hard brush choose कर सकते हैं। फिलाल हमने यहां पे soft brush जा है ओज़ चूज़ किया हुआ। इसके पास यहां पे एक option है shadows, mid tones अंड हाइलाइट्स दोस्तों क्योंकि यह जो डॉज अंड बर्न की जो आपशन है यह मैंने आप लोगों को दोस्तों पहले भी बताया कि डॉज अंड बर्न टूल जो है यह बेसिकली लाइट से रेलिमंट है इस वज़ा से हम यहां पे देख सकते हैं कि हमारे पास एक मैं जिस आपशन को चूज करूँगा वो है मिड टोन्स की यहां पे हमारे पास एक्सपोयर की आपशन में मौझूद है हम एक्सपोयर थोड़ा सा कम करके इस्तमाल करते हैं आम तोर पे ताके हम जब ब्रश अप्लाइ करें तो वह एक गम से बुरा ना लगे और पैट सा न अबेलेबर ए उनको आपने थूड़ा सा एक्जाजरेट कर देना है जिसना यहां पर अगर मैं आइस केंदर आहूं तो यह हम देख सकते हैं यहां पर आइस को हमम मजीद थूड़ा सा वाइट कर सकते हैं ताके जो आइस हैं वो यह जो इनके अंदर यह एक रेडिश hyper नेस यह जो रेटना के इर्थ-गिर्ध हमने यहां पर डॉच टूल के मदद से एक लाइट रिंग क्रिएट कर दिया अगर मैं इसको आफ करूँ लेयर को तो यह देखें यह आप देख सकते हैं कि इमज के अंदर बिलकुल एक जान सी पैदा हो गई है जो आइज हैं वो बिल्कल हमें अब अलाइफ पील हो रही है तो आप यह जो जो एरियास हैं हम ब्रॉच को कम ज्यादा करते हुए इन अरियास पर जहां जहां पर हमें जरूरत मحसूस होती है यहां-जहां पर पहले से हाइलाइट और लाइट आवेलिबन है उन areas को हम enhance करते जाएंगे इस tool की मदद से लेकिन हमने थोड़ा सा इस चीज़ का ख्यार लखना है कि हम जो dodge apply कर रहे हैं उसकी वज़ा से कोई भी area जो है वो खराब न होने पाए हम definitely zoom in करते रहेंगे meanwhile और साथ साथ हम जो है वो अपने tool को apply करते रहेंगे यह देखें जो areas कुछ areas ऐसे होते हैं दोस्तों जो के clearly हमें नजर आ रहा होता है कि उनके अंदर अगर हम कुछ थोड़ा सा dodge apply करें तो light मजीद clear हो जाती है अब यह देखें अगर मैं इसको off करता हूं तो यह और दोबारा on करता हूं तो आप देख सकते हैं कि highlights किस कदर जो हैं वो visible हो चुकी है इसी तरह से यहां पर ear के जो अंदर वाला portion है यह भी मुझे कुछ ऐसे लग रहा है कि इसमें भी margin है और यहां पर भी मैं थोड़ा सा dodge apply करना चाहरा हूं तो यह तो हो गया दोस्तों dodge अब हम आते हैं burn की तरफ दोस्तों dodge basically burn के बिलकुल opposite है दोस्तों dodge tool की मदद से हम highlights यानि के light को add करते हैं burn tool की मदद से हम darks को add करते हैं सिर्फ इतना सा फ़रक है dodge and burn के अंदर तो दोस्तों आप ये burn को लेके मैं क्या करूंगा कि जो areas मुझे थोड़े थोड़े dark लग रहे हैं जिसना ये eyebrows हैं इसकी इनको मैं हलका सा dark करूंगा exposure को मैं थोड़ा कम कर देता हूं एक और चीज मज़े की मैं आपको पताता चलूं कि ये जो dodge and burn टूल है ये आप आम तोर पर जब इस्तमाल हम करते हैं तो इन टूल्स को एक दूसरे के साथ as a combination हमें यूज़ करना पड़ता है यानि के बाज वकात कहीं पर आप darks add कर रहे हैं तो फौरण आपको highlights नजर आ जाती है वो आप उसी वक्त मिस्स ना करें उसी वक्त आप वहां पर apply करें और आगे move कर दें और दूसरा एक ये भी आपको मैं टिप देता चलूँ कि जहां जहां पर आप highlights add कर रहे हैं वहीं वहीं पर उनके बिल्कुल साथ वले areas में कहीं न कहीं darks की भी एक आपको गुंजाइश जो है वो नजर आएगी जिसना से ये देखें मैं इस image के अंदर dark side कर रहा हूं ये देखें बड़ा clear है कि जो jaw line है दोस्तों jaw line इस image में हमारे पास हमारे character की इसके नीचे का जो area वो shadows वाला है तो वहां पे मैंने burn का इस्तमाल किया है और जो highlights वाला area वहां पे यानिके जो cheeks वाला area अपर cheeks वाला area वहां पे मैंने dodge का इस्तमाल किया है और इस तरह आप देख सकते हैं कि image कितना interesting हो गया है अब अगर मैं dodge and burn को off करूँ और दुबारा on करूँ तो यह आप देख सकते हैं आपके सामने हैं कि जो image है यह किस कदर पहले की निस्बत up lift हो चुका है और light और darks के add होने से यह image कितना खुबसूरत बन चुका हुआ है दोस्तो इस lesson में हम लोगों ने photoshop में dodge and burn tool को study किया और आप लोगों ने देखा कि कितनी असानी से हमने अपने image को कितना uplift कर दिया दोस्तो इन दोनों tools को इस्तमाल करते हुए आप किसी भी image को बहुत ज़दा interesting और visually attractive बना सकते हैं photo editing के अंदर dodge and burn tool को बहुत ज़दा importance हासल है दोस्तो आगे चलके जब आप layouts create करेंगे posters की, magazines की, newspaper ads की उस वक्त आपको अपने images को interesting मनाने के लिए और उनमें dramatic effect को पैदा करने के लिए इन दोनों tools का बहुत इस्तमाल करना पड़ेगा मैं उमीद करता हूँ कि आपको dodge and burn tools समझ में आगे होंगे अब आप लोगों ने इन दोनों tools की बहुत ज़दा सारी practice करनी है next lesson में मिलते हैं कुछ मज़ीद मज़दार tools के साथ